दोस्तों नमस्कार, let's crack UP exams में आपका स्वागत है। लाइव करना चाहता था किंतु आपको पता ही है 2-4 दिन से 5 दिन से समस्या आ रही है लाइव करने में, तो इसलिए लाइव नहीं कर पाया। आंसर की आप लोगों को जय हो स्टडी ग्रुप जो है टेलीग्राम का, उसमें मैंने दे दिया, आप लोग देख लीजिए, वहाँ से मिला लीजिए अपने आंसर्स को। अब हम पेपर पे डिस्कशन करेंगे और कट ऑफ डिस्कशन करेंगे, कट ऑफ कितनी आपकी जा सकती है, ठीक है। तो पेपर की अगर बात करें तो पेपर बहुत ही स्टैंडर्ड, ऐसा पेपर अभी तक यूपीपीसीएस ने नहीं बनाया था। आपको मैं बता दूं कि ऐसा पेपर यूपीपीसीएस ने अभी तक ऐसा स्टैंडर्ड पेपर नहीं बनाया था, इसलिए UPPSC इस बात के लिए, विशेषकर इस बात के लिए बधाई का पात्र है। आपकी एक बात तो मान ली उसने, उत्तर प्रदेश का जो विशेष पार्ट है वहां से क्वेश्चन ढेर सारे पूछे, और जहां भी पूछा उन्होंने देखा, आप देखिए कि अभी तक जो उन्होंने एक परंपरागत रूप से कुछ ही एरिया को छूते थे, उन्होंने उस जो मापदंड है उसको इन्होंने त्याग दिया है। अब ये कहीं से भी प्रश्न पूछ रहे हैं, इस बात से, इस पेपर से ये बात साफ हो जा रही है। हालांकि सरल प्रश्न भी थे, रिपीटेड प्रश्न भी थे जो कई बार आ चुके हैं, वो आपको 10 साल का अगर सॉल्व किया होगा आपने या कोई टेस्ट सीरीज ली होगी तो आपको मिले होंगे। ऐसी बात नहीं कि पेपर पूरा ही पूरा टफ ही था आपके लिए, ऐसा नहीं था। इजी क्वेश्चन थे, उसको आपको गलत नहीं करना था, बस यही था। अगर आपने सही किए होंगे इजी प्रश्न तो आपके लिए इस प्रक्रिया में पास होना बहुत ईजी हो जाएगा। लेकिन फिलहाल अब सिलेबस का पूरा अध्ययन करना होगा आपको, किसी कोचिंग या किन्हीं कोचिंग के बल पर आप पास नहीं हो सकते, पहली बात तो। दूसरी बात, जो सामग्रियां आपके पास जो भी है ऑनलाइन ऑफलाइन जिसके थ्रू आपको मिला है, उसका बार बार अध्ययन करें, गहन अध्ययन करें और टेस्ट सीरीज लगाइए। कट ऑफ पे बात करते हैं, हमको पता है कि सबसे बड़ा प्रश्न होता है कट ऑफ पे होता है। कट ऑफ बताना थोड़ा सा दूभर है, लेकिन फिर भी मैं प्रयास करूंगा कि मैं आपको एक्चुअल कट ऑफ बताऊं, जैसा कि पेपर मैंने देखा, फेसबुक पे जो विश्लेषण देखा, लोगों का जो फीडबैक देखा, उसके अनुसार कट ऑफ मैं आपको बता सकता हूं। सामान्य वर्ग के लिए हम वर्गवार बताएंगे। सामान्य वर्ग और ओबीसी के लिए ये कट ऑफ जा सकती 72 से 74 के बीच, ठीक है, 74 से 74, 72 से 74। एससी की कट ऑफ जो है 62 से 64 और एसटी की कट ऑफ 55, ठीक है। इससे कम भी हो सकती है, इससे अधिक होने की उम्मीद तो नहीं है। ये मैं आपको दावा तो नहीं कर सकता, किसी चीज़ का दावा तो नहीं किया सकता, आज के समय में लोग बहुत पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन हाँ अनुभव के अनुसार मैं आपको बता सकता हूँ कि इतनी कट ऑफ जाएगी, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी, इससे कम जा सकती है। पेपर का मॉडल देखते हुए कम जाएगी तो आश्चर्य नहीं है। अभी फीडबैक आएंगे, अभी लोग ज़्यादा ज़्यादा बता रहे हैं, अभी धीरे धीरे जैसे जैसे, अब आप आंसर की मिलाइए, हम आपको बता रहे हैं कि हमने दिया है, की दिया है, आप मिलाइए, उसके बाद लोगों का व्यू बदलेगा, फीडबैक 1-2 दिन 3 दिन में फिर बदलेगा, फिर मैं आपके सामने आऊँगा। अभी आपको फौरी तौर पे मैं बता रहा हूँ कि इतनी कट ऑफ जा सकती है पेपर का स्टैंडर्ड देखते हुए। अब बात हुई कि आगे की परीक्षाएं RO UPPSC, उसके पेपर कैसे, बिल्कुल वही पैनल बना रहा है पेपर, तो पेपर भी वही होगा, स्टैंडर्ड ऐसे ही होगा। तो जब ऐसा स्टैंडर्ड पेपर होगा तो आपको स्टैंडर्ड इसके लिए पढ़ाई करनी पड़ेगी। जैसा कि मैंने विभिन्न वीडियोस में चर्चा किया है, आपको स्रोत भी बताए हैं, टू the point स्रोत बताए हैं। आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं, हमने जो टेस्ट सीरीज स्टार्ट की है वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, हमारी टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं आप। इसके अलावा अब क्रैश कोर्स मेरा रात 9 बजे स्टार्ट है ही, यहाँ पे रात 9 बजे क्रैश कोर्स स्टार्ट है। आज दूसरा वीडियो इसका 9 बजे आएगा रात में, इसको आप डेली देखिए। आपके कई प्रश्नों का जो सोल्यूशन है ये हमारा क्रैश कोर्स रहेगा। अगर आप 3, 4, 5 वीडियोस देखते हैं तो आपको वो अनुभव होगा जो इस पेपर में अनुभव हो रहा है, ठीक है ना, ये मेरा विश्वास है। बाकी स्पेशल क्लासेज unacademy वगैरह में चलेंगी ही, वहाँ पर उसका भी मैं लिंक दे दिया करूँगा। 1-2 घंटे की क्लासेज वो रहेंगी, स्पेशल क्लासेज रहेंगी, इसलिए ये करना आपके लिए बहुत ज़रूरी रहेगा, बहुत किफ़ायती रहेगा, ठीक है। और बाकी unacademy पे प्लस कोर्सेज भी चलते हैं। आप लोग अगर संस्थागत तैयारी किसी परीक्षा करना चाहते हैं तो UD10 मेरा रेफरल कोड है, इसको यूज करके कर सकते हैं। आंसर की आप लोग जय हो स्टडी टेलीग्राम ग्रुप से ले लीजिए। बहुत लंबा वीडियो हो जाता है इसलिए मैंने आंसर की डाउनलोड नहीं की, अपलोड नहीं की। कारण है कि आजकल लाइव आने में बहुत दिक्कत हो रही है दोस्तों, ठीक है, लाइव बहुत प्रॉब्लम हो रही है और इसी वजह से सुबह का वीडियो, शाम का वीडियो कोई भी लाइव नहीं हो पा रहा है, ना तो unacademy कोई स्पेशल क्लासेस आज हो पा रही हैं। तो इसके लिए अब ऐसी उम्मीद है कि मंगलवार या बुधवार तक ये समस्या सॉल्व हो जाएगी। काफ़ी दिन से प्रयास कर रहे हैं हम जब से यहाँ पर आए हैं, किंतु हो नहीं पा रहा है वो। आप लोगों की कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए। ये वीडियो चूँकि रिकॉर्डेड वीडियो है तो मैं बाद में कमेंट आपके पढ़ लूँगा, उसके अनुसार फिर वीडियो में मैं डिस्कस कर लूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद।